दिरी एनम दिरी हलो और यहां बेना सभी लोग अपने बच्चों को अपने काम के साथ साथ ब्लॉग हां और सब के सामने अपना काम भी कंटिन्यू रखना पड़ता है ताकि कोई यह न भूले कि हाँ ब्लॉग ही बना रहे हैं और गाउं की मेलाओं को अगर आगे बढ़ने क मौका मिल रहा है मुझे कि यहां पर थोड़ा चेक अप के लिए आना है तो वहीं जा रही हूं मैं और घास की स्क्राइब कुछ भी जैसे हम गाउं से ब्लॉग बनाते हैं कैसा लगता है काम अब इतने आगे हो गई हमारी मेहल है हाँ हाँ तो बूल लेकी बढ़ नहीं पर सबसे पहले आप सभी लोगों को मेरा प्यार बढ़न मस्ते मेरा नाम है रेखापवार और मेरे गाउं का नाम है बरसारी जो कि रिद्र प्रयाग रिष्टिक में पड़ता है तो आज के व्लॉग के सुरुआत हो रही है अपने घोशाला और सुबा के साड़े नौ बजे से सुबा का नास्ता पानी करने के बाद हम लोगों की तैयारी हो गई है जंगल जाने की और आज काफी टाइम के बाद जंगल जा रही हूं और घास काटूंगी मतलब यह वाला काम काफी टाइम से नहीं करा मैंने माइके में यह सब काम नहीं किया मतलब सादी के उसमें बिज स्टन्सिक नाम करमने करें अर्त इसलिए करा कि वह उसके पास जब भी घहास दो तो मतरव रहते हैं सलमें अपने मुझे नहीं सब्सक्राइब दिन्ह bringen हैőlब सब्सक्राइब था जब भी यह सब्सक्राइब करता युअ तो मैंने फुकान सिंग कह दिया उसको और बाके चलते हैं मैं सुबो का अच्छा सा नजारा दिखा देनी हूँ तो दोस्तों जंगल में पहुंच चुकी हूँ स्वाल्टी लेके और सबसे पहले न दरांती पे धाया लगाना काफी ज्यादा जरूरी होता है क्योंकि जो आजकल की घास होती है वह काफी ज्यादा सक्त होती है और सूकी भी रहती है तो सबसे पहले मैं पर धाय बेटके और थोड़ा बहुत घास निकालते हैं मौसम पे आजकल बहुत खराब ही लग रहे है मताब धूप नई आए यहाром तो देखते हैं अवेग गास निकालती ह suis थोड़ देर और आज कल का घास थोड़ा-ध्वी होगा तो काफसी माना जाता है क्योंकि न घास की बहुत कम जाद मदब बहुत कम रहता है गास तो काफसी जादा सूकी है लेकिन इसमें पियोखेatu हरी हरी कॉंपले आ रकी हैं नहीं आजकल यह देखिए जैसे इसमें हरी हरी यह कॉंपली आ रखी है तो यहीं निकालनी है मुझे छोटी-छोटी और जहां पर कहीं पर लंबी घास होगी तो वह भी निकालनी है तो सबसे पहले इसी को निकाल देते हैं और थोड़ी देर मिलते हैं झालनी है तो सबस्क्राइब है तो सबस्क्राइब है तो सबस्क्राइब है जैसे लग रही है क्योंकि अपने माई के नौना कावि सारी रोनक और चहल पहल थी और यहां देखिए सुनसान जंगलों के बीच अकेली जा रखे हूं मैं सासुजी उदर थोड़ा लखडी काट रहे हैं बाकि मैं इन जंगलों के और पहाडों के बीच हूं और माई के में अजीब सब लग रहा है कि सब चले गए हैं अब बेकार लग रहा है तो क्या कर सकते हैं बाके मैं अपने ब्लोग को कंटिन्यू रखोंगी आप लोग के साथ आप लोग साथ और सपोर्ट दोनों दीजिएगा ठीक है तो थोड़ी दिर में जब घास की स्वाल्टी हो जाए अब ही तो हो चुकिए है थोड़ा निकालना था लेकिन नहीं निखाला अभी मैं घर चलती हूं इतना ही लेकर और अभी जाना है मुझे तुनटा तो घर पहुंचके मेरा हाथ मोदो और अपने रूम पर आ चुकी हूं तो थोड़ी देर में तयार होने के बाद और रास्त है और मुझे अचानक जाना पड़ा क्योंकि उन्होंने ना चेक अप के लिए बुलाया है तो मैंने कहा यार चलती हूं क्योंकि काफी ज्यादा दूर भी नहीं जा रखी थी मैं जंगल तो अभी चलती हूं मैं और वहीं दिखाती हूं आपको ठीक है ता संसान है थोड़ा अ और तो चलेगा यहां से लगता है हमारे शिवजी का मंदिर और यहीं वह मंदिर है जहां पर आजकत से पुराण पहता था जय भूले नाथ किरफा रखना अपनी बाकी दोस्तों चेक अप अगेरा हो चुके हैं और यह हैं हमारी तो ना काफी टाइम पहले भी आई थे मैं लेकिन तब मैंने यूटूब पर अनांस नहीं करा था तो उसके बाद से मैं नहीं बनाए बाकी दीदी लोगों ने चेका पगेरा कर लिये हैं अब मेरी है घर जाने की तियारी ठीक है ठीक है बाइब दीदी हलो और यहां पे लोग अपने बच्चों को ठीका और पल्या प हम्राम राशी है हम्राइस है यह ना चॵ्ह लावडी की तो है यह लावडी इसका बीदी द्जों से भ लोग बनाते है कारताई तो काफ जादा मुस्किल होता है गाउं से ब्लॉगिंग करना और गाउं के लोग ना जादा तर इन चीजों पर वो नहीं करते कि हाँ ये चीजे आची है ना सब को यहीं लगता है कि काम से अलग छोड़के और यह है कि सब के सामने अपना काम भी कंटिन्यू रखना पड़ता है ताकि कोई यह ना बोले कि हाँ ब्लॉग बना रहे हैं और गाउं की मेलाओं को अगर आगे बढ़ने का मौका मिल रहा है मुझे भी मिल रहा है समाध सेवाई को इसको एक तरफ से हम भी मतलब लोगों की पसंद तो चलो है बाए मिलेंगे अगले दिन जब अगले चेक अप के लिए आएंगे हम दो और हमारे गाउं के आदे रास्ते से हमारा गाउं कुछ इस तरीके का दिखता है यहां पर हम न सिर्फ चार ہी परिवार रहते हैं जो कि कुछ खास साफ तो नहीं दिख रहा लेकिन बड़ा बड़ा अब आकी दो चार दो परिवार यहां पर रहते हैं बाकी यह जो रास्ता है वो आजकल नया ही बना है यह वाला और यहां से गेहूं की खेती भी काफी ज़्यादा सुनेहरी और अच्छी लग रही है तुनटस से आने के बाद खाना खाया और थोड़ी देर में सो गई थी अभी चाय पीने के बाद मैं जारी हूँ गोशाला भैस को बहा निकालने के लिए बंस को बहा निकालने के बाद में चल दी हूं अपने बड़े बड़े से खेतों के और यह वाला जो सामने पर आपको पेड़ दिख रहे है इसी के बगल वाला हमारा खेत है जिसमें कि मैंने ना गास निकालने के लिए जाना है और आज कल इन खेतों के बीच यानि की तो यहां पर बीच में आपको खाली-खाली सा लग रहा होगा पता है यहां पर जो सरसों होता है ना वो रखा था जो की हो चुका है और यहां से निकाल भी दिया है तो मैं यहीं पर निकाल देती हूं गहास को हुआна झाल झाल तैसा करके मैंने यहां बीच बारी घास्ती उसको निकाल दिया है और कंडी भरके मेरी हो गई है घर जाने की थेयारी तो आज चलते हैं घर की तरफ और अंदेरा होने बैठ गया है थोड़ा थोड़ा झाल झाल